की डिलवाले दुलहनिया ले जाएंगे की जलक। इस फिल्म को देखकर कुछ लोगों को कुछ-कुछ होता है कि भी आएगी यार। इस फिल्म में एसार के काजोल के लिए अपनी बाजिगरी भी दिखाते हुए आ सकते हैं नजर। वेल अब आप सब सोच रहे होंगे कि रोहिद शेटी क्या काजोल और एसार के की पुरानी फिल्म की खिचड़ी बनाकर दिलवाले बनाने जा रहे हैं। वेल तो ऐसा कुछ भी नहीं है। दरसल अपनी फिल्म से रोहिद फिर एसार के काजोल के उस पुराने रोमैंटिक चाम को कैश करना चाते हैं। ऐसे में रोहिद ने शारुक खान के साथ मिलकर फैसला किया है कि वो इस फिल्म में किसी नहे गाने को शामिल नहीं करेंगे। बलकि पुराने पॉपिलर गानों को ही इस फिल्म में शामिल किया जाएगा। साफ है रोहिद बॉलीवूड के अब तक के सबसे पॉपिलर सॉंग्स को इस फिल्म में शामिल करके अपने फिल्म को क्लासिक टच देना चाहते हैं और ये आइडिया रोहिद की फिल्म के लिए डेफिनेटली कमाल दिखा सकता है वैसा ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि एक फिल्म में पुराने बॉलीवूड सॉंग्स को कमपाइल किया गया हो इससे पहले दिल विल प्यार व्यार फिल्म में भी ऐसा ही एक आइडिया इस्तमाल किया गया था वैसे ये फिल्म कुछ ज्यादा तो नहीं चली थी लेकिन हाँ ये सॉंग का आइडिया जरूर काम्याब हुआ था We just hope रोहित और SRK की फिल्म के साथ साथ उनकी सॉंग्स का भी आइडिया सूपर हिट हो Bureau Report, Zoom, Mumbai